यूक्रेन में पिछले तीन दिन के अंदर पुतिन की सेना ने तीन शहरों पर बहुती खतरनाक हमले किये और अब चौथा नमबर राजधानी कीव का हो सकता है पुतिन के नए हमले भी ऐसे हैं कि यूक्रेन में जहां जहां मिसाइल गिरी वो जगए गाजा जैसी नजर आ रही है ये ना तो गजा है न वेस्ट बैंक है ना ही लेबनान का कोई गली महला है ये इस वक्त दुनिया का सबसे खतरनाक वार जोन यूक्रेन है ये यूक्रेन का लवीव शहर है ये जैलन्सकी का सबसे सुरक्षित पिला है ये यूक्रेन की तरफ से पोलेंडी यानि नेटू की तरफ जाने वाला एंट्री गेट कहा जाता है और ये शहर जल रहा है पुतिन ने तीन दिन के अंदर तीन बड़े हमले किये हैं पहला हमला डोनेस के पास पॉक्रस्क पर दूसरा हमला खारकीव के पास पॉलतावा पर और तीसरा हमला पोलेंड के दरवाजे लवीव पर किया है यानि पुतिन ने अपने परहार में P-Factor दिखा दिया है अब दिन में देखे लवीफ का हाल इस ड्रोन वीडियो को देखकर ना सिर्फ जेलंस की घबरा गये हैं बलकि वाइट हाउस में भी पैनिक है क्योंकि पुतिन ने सोच लिया है कि बिना रुके मारूँगा और गिनूगा भी नहीं सिर्फ इमारतों का फर्क है घज़ा में भी जब इजरायल बम गिराता है तो रिहाईशी एलाके ऐसे ही जलते है इसे आप पुतिन का घॉससा कह सकते हैं इसे आप पुतिन का पदला कह सकते हैं इसे आप पुतिन का प्रहार कह सकते हैं पुतिन बता रहे हैं कि युक्रेन का कोई लाका, कोई कोना ऐसा नहीं जाहों उनकी मिसाइल नहीं पहुँच सकती इस हमले में 7 दोगों की मौत हुई है, जिसमें 3 बच्चे हैं, 30 से ज्यादा लोग घायल है, 70 से ज्यादा इमारते तबा हो गई है लाशों को निकाला जा रहा है, पूरा शहर देशत में है, क्योंकि किसी को उमीद नहीं थी, कि रूश का हमला यहां भी हो सकता है और इतना खतरनाक हो सकता है लवीव के बाद पुतिन का दूसरा टार्गेट देखिए, यह पुल्तावा पुल्तावा पर हुए मिसाइल हमले में क्यावल लोगों की मौत हो चुकी है 275 लोग घाल हुए है, यह शहर खारकीव के बाद पुतिन के लिए सबसे बड़ी रुकावट बन सकता है इसलिए रूस ने पुल्तावा पर अचानक दो बलिस्टिक मिसाइल से हमला किया देखिए इन बिल्डिंग्स का हाल, लगता है न गजजा जैसा इलाका इमारते जल रही है, पूरा इलाका हाली हो चुका है, और यहाल दो बड़े मिसाइल अटेक के बाद हुआ है पिर बाद है का आंक लग्तावा रह uz た बादाई Ky İl CT पुल्तावा वो शहर है जो अभी युद्ध की फ्रंट लाइन पर नहीं है लेकिन खारकीब के तरीब है और यही वज़ा है कि पुतिन ने यहां मोर्चा भोल दिया है वो यहां पर ऐसी मिसाइलों से हमला कर रहे हैं जिसे रोकना जिलन्सकी के बस की बात नहीं मानी जाती युकरेन के रक्षा मंतराले ने कहा कि पुलतावा के लिए बहानक दिन रहा एर रेट सायरन और मिसाइल हमले के बीच में इतना कम वक्त मिला कि लोग बॉम शेल्टर में जाने के दौरान भी घायल हो गए ऐसे शेहरों को टारगेट करने के लिए पुतिन अब अपनी खतरनाक शौट रेंज बलिस्टिक मिसाइल इसकंदर का ज्यादा इस्तिमाल कर रहे हैं पानसो किलोमीटर रेंज वाली इसकंदर मिसाइल जहां गिरती है वो साथ सो किलो वाले विस्पोटक से धमाका करती है इस मिसाइल से युकरेन में सबसे ज्यादा हमले अंजाम दिये गए है ये मिसाइल जहां गिरती है वहां ये हाल होता है युकरेन का दावा है कि ये मिसाइल क्राइमिया से दागी गई जहां से पुलतावा की दूरी 400 किलोमीटर है अब सवाल उठाए कि पुतिन ऐसे शहरों को टार्गेट क्यों कर रहे हैं जो डारिक फ्रंट लाइन पर नहीं है यानि पुलतावा के अलावा पोकरस्क और पोलेंड के करीब लवीव को क्यों टार्गेट किया गया है वो भी ऐसी बंबारी के जरिये जिसे देखकर यूकरेन के सैनिकों के पैर कांपने लगे रूस अब छोटे शहरों पर बड़े हमले क्यों कर रहा है तो इसका जवाब सारतौव में हुए अटैक से मिल सकता है 26 अगस्त को यूकरेन के ड्रोन ने रूस के सारतौव में एक बिल्डिंग पर हमला किया था जेलिंस्की का ड्रोन रूस के सारतौव शहर में पहुँचा और फिर इस रिहाइशी बिल्डिंग से जाटकराया इस बड़े धमाके ने मौस्को तक रूस को हिला गिया था एक बार फिर देखिए किस तेजी से ये ड्रोन बिल्डिंग की तरफ बढ़ा और फिर ऐसे ही धमाकों का जवाब पुतिन अपुलतावा पोक्रोसक और पोलेंड के करीब लवीव शहरों पर हमले से दे रहे हैं पुतिन के उस्से वाले मीटर की सुई लाल सिगनल देने लगी अब आप कह सकते हैं कि पुतिन का अटैक मीटर लाल सिगनल दे रहा था पुतिन ने सारतौब में हुए हमले के बाद अपनी वार बैटरी फुल रिचार्ज की और बता दिया कि रूस वक्त आने पर कैसा जवाबी हमला करता है